आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हमसे पूछ रहा है in Young's double slit experiment butter paper is placed covering one of the slit, how will the interference pattern on the distant screen change if butter paper partially refracts the light through it. देखिए गाइस क्या बोल रहा है, ये हमारे पास जो है एक Young's double slit experiment का सेटअप है, ठीक है, और ये जो है ये स्क्रीन है, ओके। और यहाँ से इस सोर्स को हम लोग S1 कह देते हैं, इस सोर्स को S2 कह देते हैं। सेकेंडरी सोर्स होते हैं गाइस, वेवलेट सेकेंडरी वेवलेट से जनरेट हुए होते हैं, ठीक है। और ये जो है ये एक्सिस ऑफ सिमेट्री है, ओके। यहाँ से देखिए, यहाँ से और यहाँ से सोर्स S1 से और सोर्स S2 से जो दोनों लाइट एमिट होती हैं, ठीक है, इन सोर्स S1 से और S2 से जो दोनों लाइट एमिट होती हैं वो कोहेरेंट सोर्सेज से कोहेरेंट लाइट होती हैं गाइज, ठीक है, वो कोहेरेंट होते हैं और प्लस उनका जो एम्पलीट्यूड होता है, उनका जो वेवलेंथ होता है वो भी इक्वल होता है। इसका मतलब इन दोनों ही सोर्सेज से जो लाइट एमिट होती हैं उनका इक्वेशन कुछ ऐसे होता है, y equal to A sine omega t minus k x, मतलब बिल्कुल ditto equal equation, ditto same equation होती है, ठीक है, इन दोनों के। और बिल्कुल कोहेरेंट सोर्सेज होती है, एम्पलीट्यूड भी सेम होता है, दोनों की एनर्जी भी सेम होती है, सब कुछ बिल्कुल सेम होता है, ठीक है गाइज। और सब कुछ सेम होने की वजह से जो मैक्सिमम इंटेंसिटी होती है आई मैक्स, ठीक है, जो मैक्सिमम इंटेंसिटी होती है, क्योंकि अगर सब कुछ सेम है तो इन दोनों की इंटेंसिटी भी सेम होगी, I one equal to I two equal to I कह देते हैं, ठीक है। तो जो मैक्सिमम इंटेंसिटी हमें मिलती है इस सिचुएशन में I one equal to I two equal to I कह देते हैं, तो जो मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलती है, मैक्सिमम इंटेंसिटी क्या होती है guys, I plus I one plus I two plus two I one I two cos phi S है, तो यहाँ से लिख सकते हैं I plus I plus two two root I one I two guys, ठीक है, टू आई वन आई टू नहीं, टू रूट आई आई, और कॉस फाई, कॉस फाई की वैल्यू मैक्सिमम के लिए वन होनी चाहिए, यहाँ पे कॉस फाई होता है, ठीक है, और मैक्सिमम इंटेंसिटी के लिए कॉस फाई की वैल्यू जो है वो वन के बराबर होनी चाहिए, यानी यहाँ से देखिए हमें मिल गया टू और टू फोर आई, यानी मैक्सिमम इंटेंसिटी हमें मिलती है फोर आई। और इन द सेम वे अगर मिनिमम इंटेंसिटी की बात करें तो मिनिमम इंटेंसिटी के लिए यहाँ पे देखिए मिनिमम इंटेंसिटी क्या होती है, आई अगेन फॉर्मूला तो सेम रहेगा, आई प्लस सॉरी आई, क्योंकि I one plus I two होता है, यहाँ पे आई ही हमने माना है, I plus I plus two root I I cos phi, ठीक है। और मिनिमम इंटेंसिटी के लिए इस कॉस फाई की वैल्यू मिनिमम यानी माइनस वन होनी चाहिए, ठीक है गाइज, माइनस वन होनी चाहिए, यानी इस सिचुएशन में इंटेंसिटी हो जाती है जीरो, ओके। तो मैक्सिमम इंटेंसिटी पे हमें बिल्कुल ब्राइट फ्रिंज मिलती है जहाँ पे हमें मैक्सिमम मिलता है, और जहाँ पे मिनिमम मिलता है वहाँ पे बिल्कुल डार्क फ्रिंज मिलती है, जीरो इंटेंसिटी। बट अगर हम लोग यहाँ पे एक को, एक स्लिट को अगर butter paper से हम लोग ढक देते हैं तो इसका जो एम्पलीट्यूड होता है वो कम हो जाता है, एम्पलीट्यूड डिक्रीजेज, ठीक है। और अगर एम्पलीट्यूड डिक्रीज हो जाता है तो आई जो इंटेंसिटी होती है वो directly proportional to A square होता है, ठीक है। इसका मतलब कि इंटेंसिटी भी डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है।
इसका मतलब इंटेंसिटी भी डिक्रीज हो जाएगी इसकी, इसको आई वन कह देते हैं, ठीक है। आई वन डिक्रीज हो जाएगा, फर्स्ट, uh, slit वन से जो लाइट निकल रही है उसकी इंटेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी, और इंटेंसिटी अगर डिक्रीज हो जाएगी तो यहाँ से देख सकते हैं गाइज एस टू की से जो लाइट निकल रही है उसकी इंटेंसिटी उतनी ही रही, आई टू कह देते हैं इसको, ठीक है। और आई जो एस वन से लाइट निकल रही है उसकी इंटेंसिटी डिक्रीज हो गई, इसका मतलब यहाँ पे I two greater than I one हो गया। और अगर I two greater than I one हो गया तो देख सकते हैं यहाँ पे मिनिमम जो इंटेंसिटी है, यहाँ पे जो मिनिमम इंटेंसिटी मिल रही है ये जीरो नहीं होगी, क्योंकि ये जीरो तब होती है जब ये वैल्यू नेगेटिव होती है और सब कैंसिल आउट होता है, ठीक है। इसका मतलब आई मिनिमम की जो वैल्यू है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। इंटेंसिटी मिनिमम जो इंटेंसिटी है पहले जीरो थी, अब कुछ बढ़ जाएगी, और मैक्सिमम इंटेंसिटी जो है वो कुछ घट जाएगी क्योंकि आई वन जो है वो घट जा रहा है, ठीक है। यानी आई मैक्स की जो वैल्यू है वो घट जाएगी, ठीक है गाइज। इसका इफेक्ट क्या आएगा butter paper रखने का? butter paper रखने का इफेक्ट ये आएगा कि मैक्सिमम इंटेंसिटी जो ब्राइट फ्रिंजेज है उनकी इंटेंसिटी घट जाएगी, और जो डार्क फ्रिंजेज है जो बिल्कुल, अ, डार्क थी, इंटेंसिटी जीरो थी, उनकी इंटेंसिटी कुछ बढ़ जाएगी, ठीक है। सिंपली यहाँ पे एक शब्द में कहना चाहें तो जो कॉन्ट्रास्ट होता है वो जो है वो कम हो जाएगा, ठीक है। शार्पनेस कह सकते हैं, शार्पनेस जो है वो घट जाएगा, ठीक है गाइस। जो फ्रिंजेस की शार्पनेस होती है, कॉन्ट्रास्ट होता है, वो घट जाएगा, ओके। दूसरा क्या इफेक्ट आएगा, ये तो पहला इफेक्ट है। दूसरे इफेक्ट की बात करें तो यहाँ पे इस butter paper की वजह से कुछ एक्स्ट्रा पाथ डिफरेंस आएगा, ठीक है। यहाँ पे कह सकते हैं extra path difference, path difference की वैल्यू जो है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। कुछ एक्स्ट्रा पाथ डिफरेंस आएगा, इसका मतलब जो है फ्रिंजेज भी थोड़ी सी शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो शिफ्ट इन फ्रिंज भी होगा, ठीक है गाइज। दूसरा इफेक्ट क्या होगा इसका, दूसरा इफेक्ट होगा shift in fringes, okay. Fringes में भी शिफ्ट आ जाएगा, ठीक है। और किधर शिफ्ट होंगी गाइज, जिधर हमने butter paper लगाया है उधर। तो होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।